जय हिंद दोस्तों, क्या हाल है? फिर से स्वागत है एक नया वीडियो में। I hope you are all well and I am very fine too. दोस्तों आज इस वीडियो के माध्यम से मैं आप लोगों का साथ शेयर करूंगा एक छोटा से छोटा जींस पैंट का कारखाना खोलने के लिए कितना मशीन का जरूरत पड़ता है वो मैं बताऊंगा और कितना पैसा लगेगा वो एक आप नोटबुक लीजिए और एक पेन लीजिए, आप नोट करते जाइए, मैं मशीन बताऊंगा और मशीन का कीमत बताऊंगा, ठीक है, और क्या क्या लगता है वो पूरा की पूरा मैं बताऊंगा। तो चलिए इस, इस वीडियो को शुरू करते हैं। और शुरू करने से पहला जो मेरा चैनल पे पहले बार आए वो मेरा चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और जो ऑलरेडी सब्सक्राइब कर चुका है उसके लिए thank you so much. है guys, welcome back to the FM fashion और मैं हूं आपका होस्ट आपका दोस्त उमर फारूक। आप देख रहे हैं YouTube channel FM fashion ETC knowledge. तो चलिए दोस्तों ज्यादा देर ना करें, इस वीडियो को शुरू करते हैं।
गाइस, सबसे पहला मैं अपने बारे में थोड़ा बता देता हूँ। मैं कारखाना डाला था तो सबसे पहला मैं हेल्पर ही किया था कारखाना पे, किसी का कारखाना पे पहला हेल्पर ही किया। उसका बाद तीन चार महीना कारीगरी सीखा, फिर कारीगरी किया, उसका बाद मैं मास्टरी सीखा, कटिंग मास्टरी किया है दूसरे का पास, कम से कम सात आठ साल कटिंग मास्टरी किया। उसका बाद जाके मैं कारखाना खोला। तो मैंने जब कारखाना खोला था एक सेकेंड हैंड यूनिट को ख़रीदा था और ये मेरे को ढाई लाख में पड़ा था। टोटल मेरे को तीन लाख में कारखाना रेडी हो गया था। खाली पाँच छः कारीगर का मशीन था, पाँच छः सिलाई मशीन था। और सबसे पहले आपको चाहिए एक टेबल और कटिंग मशीन जो आपका सामने स्क्रीन पे देख रहे हैं। तो टेबल आपको बीस से पच्चीस हज़ार में मिल जाएगा। ऐसा सोलह फुट बाई सात फुट इसका टेबल है। और एक सेकेंड हैंड जो कटिंग मशीन सामने देख रहे हैं और ये छोटा मशीन है वो आपको बारह चौदह हज़ार में मिल जाएगा और ये ढाई तीन हज़ार में मिल जाएगा। और अभी जो आप सामने मशीन देख रहे हैं ये मशीन सिलाई का मशीन है और ये सिलाई का मशीन आपको आपको कम से कम सेकेंड हैंड आठ से आठ से लेकर नौ हज़ार का अंदर मिल जाएगा। और ये है साइड मुंडा का मशीन जो आपको साठ पैंसठ हज़ार में आपको सेकेंड हैंड मिल जाएगा, एक या डेढ़ लाख में आपको नया मिल जाएगा। और ये मशीन आप साइड मुंडा का कारखाना डालना चाहता है तो आपको ये मशीन बहुत ज़रूरी है। उसके बाद एक फाइव थ्रेड का ज़रूरत पड़ेगा जो आपको बारह चौदह हज़ार में सेकेंड हैंड मिल जाएगा और कंडीशन मिलेगा तो पच्चीस तीस हज़ार में मिलेगा और ब्रादर ब्रांड का मिलेगा। और ये आपका फिर एक बेल्ट मशीन का ज़रूरत पड़ेगा जो Kansai special belt machine second hand आपको पच्चीस तीस हज़ार में मिल जाएगा। और ये है आईकाज मशीन। आईकाज आप नहीं भी लेगा तो भी आप बाहर से करा सकता है, क्योंकि कारखाना जिस एरिया में ढेर सारे कारखाना है आप उस जगह पे जाके कारखाना डालेगा तो ही सक्सेस बहुत जल्दी होएगा। और यह है एक बाल्टक का मशीन जो आप बाहर से बाल्टक करा सकता है। इस मशीन का ज़रूरत आपका, आप नया नया खुलेगा तो नहीं भी रहेगा, काज और बाल्टक का मशीन तो चल जाएगा। और ये है एक लुप्पी का मशीन जो लुप्पी बनाने का काम आएगा, ये भी बारह चौदह हज़ार में आपको मिल जाएगा। बाकी आपका एम्ब्रॉयडरी का ज़रूरत पड़ेगा और आपको ज़रूरत पड़ेगा प्रिंट का, और ये सब आफ्टर मार्केट से आप करा सकता है, क्योंकि अब जिस जगह पे जाके कारखाना खुलेगा उस जगह पे ढेर सारे कारखाना होना चाहिए। यानी कि इंडिया का हर कोने कोने में, हर शहर में ऐसा जीन्स का मैन्युफैक्चर अभी होने लगा। तो आप ऐसा जगह पे जाके कारखाना खोलो जहाँ पे ढेर सारे कारखाना ऑलरेडी चल रहे हैं। तो उस जगह पे आपको जो माल है, माल में आप कांच बाल्टक भी बाहर से करा सकता है और इसका जो प्रिंट है वो प्रिंट भी आप बाहर से करा सकता है, और इसका जो एम्ब्रॉयडरी है वो भी आप बाहर से करा सकता है। और टोटल प्रोसेस आप अंदर करना चाहेगा ना तो आपको कम से कम 10 से लेके 15 लाख रुपया पड़ जाएगा कारखाना खोलने में। एम्ब्रॉयडरी, प्रिंट सब कुछ आपको अंदर हो जाएगा। सो गाइस, आप एक छोटा से छोटा कारखाना खोलना चाहता है 10 कारीगर का और साइड मुंडा का अलग-अलग जो इम्पोर्टेड मशीन लगता है, तो आपको अगर सेकेंड हैंड में खोलना चाहता है तो आपको कम से कम 3 से लेकर 4 लाख में आपको कंप्लीट हो जाएगा। और टोटल प्रोसेस खोलना जाएगा तो आपको कम से कम 15 से लेकर 20 लाख रुपया खर्चा आ जाएगा। टोटल बोले तो आपको एम्ब्रॉयडरी का मशीन और प्रिंट का जो प्रिंट का जो सेटिंग होता है, यानी जीन्स का ऊपर जो प्रिंट होता है, एम्ब्रॉयडरी होता है, वो भी आपका साथ में हो जाएगा। 10-15 लाख रुपया खर्चा करेगा तो सब प्रोसेस आपका अंदर हो जाएगा। और 5 लाख रुपया लगाएगा तो वॉशिंग का जो प्रोसेस है ना वो भी आपको अंदर कर सकता है, मतलब खुद का फैक्ट्री का अंदर करा सकता है। यानी कपड़ा आएगा और पूरा टोटल माल पैक होके निकल जाएगा।
तो दोस्तों आज का वीडियो इतना ही है। आई होप आपको ये वीडियो बहुत अच्छा लगा। अच्छा लगा तो लाइक कर दीजिए, ज़्यादा अच्छा लगा तो दोस्तों का साथ शेयर कर दीजिए। आपको ऐसा ही जींस पैंट के बारे में छोटा छोटा नॉलेज चाहिए तो इस चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑल पे सेटिंग कर लीजिए। सबसे लास्ट सभी फ्रेंड से मेरा एक ही रिक्वेस्ट है, पानी बचाए और अपना आजू बाजू साफ सुथरा रखे। जय हिंद, जय भारत। अपना ख्याल रखना और अपने को भी बहुत ज़्यादा ख्याल रखना। Bye bye, take care.